यह कोई प्रिडिडल स्टेट्मेंट नहीं है। मुझे आवाज के सिवा कोई सुनाई देता, आवाज के सिवा कुछ दिखता नहीं। तो आवाज के सिवा तो लॉजिकल नीकुट सुनाई देना भी नहीं चाहिए। बिल्कुल 100%, सवाल ही नहीं होता, welcome to all of you. तैंक्यू गाबसर गुड बॉर्डिंग आपको गाबसर आज का पहला टॉप कॉल अब गैप अप तकड़ा होगा तो आज हर स्टॉक मेरे गाल से मुव अच्छा दिखा रहा हूगा उसके बावजूर कौन सा स्टॉक जहां पर कन्विक्शन सबसे तकड़ा रंग कर रहा है आज मिलता है आज सपास मिलता तो बहुत ही अच्छा तो द्यान देना चाहिए जो मेरे पोर्फोलियो में भी है और ट्रेडिंग पोर्फोलियो में भी है तो मेरा टागेट ट्रेडिंग के सबसे करीब 1600-1650 है इनके पोर्फोलियो में है और गावा सर थैंक यू सो मच इतने काइंड वर्ट्स के लिए खैर आप इस चैनल के सबसे बड़े फैन रहे हैं और सबसे बड़े दोस्त भी रहें इस चैनल के और इसलिए हम सब आपकी इतनी इज़त भी करते हैं obviously लेकिन थैंक यू सो मच फि जी बड़े गैपक के बाद चेस करना थोड़ा मुश्किल तो रहेगा बट नेवर्दलेस एक काउंटर जिस पे पॉजिविटी बनी रहने की उमीद है और जिसकों ने इलेक्शन पिक में भी सबसे पैला इलेक्शन पिक के तौर पे दिया था यदिस L&T तो मैं अपनी पे खुलते हैं 3700, 50, 3800 पे खुलते हैं तो हम जहां पे खुलेंगे वहां से हम अगर 50 रुपीस का ऐसे लगा है से पर एक्जांबल 38 के आसपस खुलते है 3750 का ऐसे लगा है तो उपर वैली साइट पे 3860, 3870 तक जाने की उमीद रहेगी जो इसका अप्रीविएस हाई भी थ चुका है लासनें टूबरो ही वही स्टॉक है जिस पर रशना जी फिर दाव लगाना चाहते हैं भाईती साब कह रहे थे आज का एक शॉट कॉल देना चाहते हैं भाईती साब गुड मॉर्ण ऐसा है क्या रिख जी वेलकुम बैक नहीं आसी जी शॉट कॉल तो शाद पर मे जा सकता है जिससाब का सेटप बनावा है और में लगना है एक अच्छा ब्रेक आउट यहां से एमिनेंट है इस में तो 260 का इक स्टॉक्रों लगाना है पहला जो टागेट है 275 के दो टागेट स्केलिस में खरगारी की सब तो बैंको बरोडा इस पर हो गई आशिश बहेज पर जो सेकुलर ट्रेंड यहां पर बने हुए है मुझे लग रहा है वहाँ पर पूरे इवेंट के पहले जिस तरीके से एक अच्छा कंसालिडेशन हुआ है 820 के आज पास तो मुझे लग रहा है वहाँ पर एक काफी फॉर्म बेस इसने इस्टैबिश किया है और अगर मुझे लग रहा है तो एक वीकली चार्ट पर एक बुलिश फ्लाग फॉर्मेशन है जिसका ब्रेक आउट अल्मोस्ट पिछले हफते में एस्टैबलिश हुआ था तो मुझे लग रहा है यहाँ पर मुमेंट थोड़ा सा डिऊरेबल होगा अगर थोड़ी सी मुना वसुली भी होती है तो मुझे लग रहा है 820 के नीचे जाने के प्रॉब्लिटी थोड़ी सी कम लगई है तो मुझे लग रहा है स्ट्रक्टरली नौसो बीस से लोग लेके नौसो पचास के लिए वेल पोजिशन है तो आइटिंग के लिया से जो टागेट्स में ने पिछले आफते निकाले थे मुझे लग रहा है 855 से लेके 865 के आसपास का एक स्विंग बनना चाहिए अगर मुका मिलता है तो जरूर मोमेंटम को चेस करें स्टॉप लॉस लगबग अराउंड 825 के आसपास प्लेस्ट है और वीटली क्लोजिंग बेसेज पर अगर गैप बहुत जादा स्टॉप हो जाती है अगर 860 के आसपास अगर ओपन हो जाता है तो मुझे रहाए तो पूल के लिए वेट करें उसके बाद पूजिशन लें बिल्कुल ठी दिगज स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मानस अज का टॉप कॉल साहब गुद मॉनिंग आशी जी गुद मॉनिंग अरज जी गुद मॉनिंग एवरिवन तो देगी बीएचे एल में खड़ीदारी करनी है तो पिछले हाइस तीन सोबीस रुपए वही टागेट रहेंगे अगर गैप भी देखने को मिले तो 295 पे अगर आपको रिस्वार्ट आपके फेवर में हो तो बीएचेल में खरीदारी करनी चाहिए यहां पर आप तीन सोबीस के टार्गेट के लिए खरीदारी कर सकते हैं तो प्रिमियम को प्रेटिक करना मुश्किल है तो इसलिए उप्षिन में सिर्फ थोड़ा दूर मौनिंग रहें लेकिन कैश में या फूजर में बहुचेल में बहुत रहें अच्छा मैं मैं मैयूरेश पारा आपको हम शुक्रिया बोले उससे पहले एक व्यू मुझे चाह जीडिपी बादे नंबर्स देखने के बाद अगर एंसलियरी स्टॉक कोई लेना हो तो कौन सा होगा चलना जब शुरू होगे तो आपके जो बड़े इस चेतर में अच्छा-कासा कॉंट्रिबूशन है जिनका सप्लाइई साइड में आंसलियरी तो एक आटो एक्सल्स है और अगर लंबे समय से मेरे पॉर्टफोलियो में भी इसका सभावेश है और टो एक्सल्स को देखेंगे तो ग्लोबल प्ले था डिमेस्टिक भी था लेकिन कहीना कहीं वह डिमेस्टिक वाला जो बिसनेस है वह और प्रॉफिटेमिल होता जा रहा है तो आई वूट बिलीव जो जिस टाइब के ट भी आपको मिल जाएगा जनरली बात होती निये इस टॉक की बैट आट ऑट एक्सल्स पुट प्रभली बीए वेरी की बेरिफेशली और लेकिन ये तो तिन महीं ने बाद इसके नंबर्स में आपको जलकना शुरू हो सो वाला स्टॉक 1900 पर ट्रेड कर रहा है और इसके बड़े ग्राकों में सबसे प्रॉमिनेंट और शुक लेलिंड जिसके नंबर्स वाकि ही स्ट्रॉंग होते चले जा रहे हैं मुरेश गर्ड मॉरिंग साहब आज का प्रिफर्ड टेक्नो फंड आइडिया कौन सा मॉरिंग आशिज जी मॉरिंग अलुज जी और मॉरिंग तो अच्छी लग रही है और इसलिए है एच्पी एल इलेक्ट्रिक यह जो मेटकाप पावर अंसलेरी स्टॉक यह काफी पसंदा रहा है तीम चार की रीजन्स एक जो मीटरिं सोलुशन जैनि जो पांट मीटर्स की बात करते हैं गवर्मेंट वी से पच्छीस करों मीटर्स की टेंडरिंग कर सकता है वेरी वेरी अग्रेसिवली इन नेक्स पॉटर्थ यह जो मैंट्रिंग की साथ और जो केटर करते एक्स्लूसिब्ली तोवर्स एलेक्ट्रिक मीटर्स के लिए आउटसाइड बड़ बड़ा तेलिवेट रह सकता है कंपनी के लिए आउटसाइड आट इंग इंग इनकी एक है और जो LED मार्केट इंक्लूडिंग वायर्स और केबल्स और यह पाइंस में भी पोरे कर चुकी हैं I think they are all steps in the right direction क्योंकि I think यह सारे growth sectors है अगले तीन या चार वर्शों के लिए distribution network काफी तगड़ा है 900 dealers है और असी हजार पर retailers है और जो हम एक balance sheet dynamics के साब से बात कर सकते हैं जो यह विट्टा margin में expansion पिछले वर्श देखा गया था यह विट्टा मारे अनुमान में विट्टा margin शूड एक्समें इवन पर्दर जो आरोई को सपोर्ट करें यह आरोई का expansion and EPS expansion can be significant EPS RS rating is quite strong I'm pretty sure institutions will also start at some point getting more aggressive into this stock तो मैं लगता है 18-20% के अफसाइट बिद्कुल मुंकिन है with a stop placed at 365 with a clear disclaimer यह stock मेरे personal holding में नहीं है clients को research note वारा दिया गया clients के बास इसके holding हो सकती है okay यह हो गया भई मुरेशा preferred pick quickly wrap up कर दूँ आज के सारे बहतरीन top calls एक gap up के बावजूद जिन stocks को हमारे experts ride करना चाहते हैं इसको ऐसे देखेगा और SLS त्यान रखिएगा गाबा सर इंडिसेंट बैंक पे दाव लगा रहा है 1600, 1600 के लक्ष यहाँ पे देखने को मिलेंगे रशना जी ने लासने टूबरो इस पे दाव लगा है 3750 के SLS के साथ 32 साब कह रहे हैं बैंक को बरोडा अच्छा लग रहा है दमखम रहेगा स्टॉक में आगे भी 260 के SLS के साथ सचन राइट कर रहा है दिगध सरकारी बैंक SBI के साथ 825 का SLS लगाईए लक्ष आपकी स्क्रीन्स पे मानस BHEL की बात कर रहा है 295 के SLS के साथ तेजी का मन है दियान रखिएगा सारे स्टॉक जो मेंचन हुए सब डुमेस्टिक सब इकनामी फेसिंग स्टॉक हैं जो आज पूरे पैनल के रडार पे इवन टेक्नो वंड़ा पिक भी आपकी स्क्रीन्स में महरेश की तरफ से HPL Electric जिसमें खरदारी करिया सकती है चलिए बई आज के सारे प्रिफर्ड स्टॉक्स हो गए आटो सेल्स की चर्चा हो रही थी